नमस्कार, आइए आज बनाते हैं वेजिटेबल steamedmangodi chaat. इसके लिए एक कटोरी धुली मूंग दाल ले लीजिए। दो तीन बार साफ पानी से धोकर तीन से चार घंटे के लिए भिगो दीजिए। चार घंटे बाद पानी नितार दीजिए और दोबारा धो लीजिए। अब मिक्सी में बारीक पीस लीजिए, लेकिन पीसते समय ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें। पिसी दाल को बड़े बर्तन में डालकर सात से आठ मिनट लगातार फेंट लीजिए। ऐसा करने से mangodi फूलेंगी और सॉफ्ट बनेंगी। सात मिनट दाल फेंटने के बाद डोंगे में निकालकर चौथाई चम्मच नमक मिला लीजिए। mangodi स्टीम करने के लिए हमें इस तरह की जाली चाहिए जो हमारे पतीले पे आ सके, या इस तरह की छलनी हो जो हमारे पतीले पर आ जाए। देखिए, दूध ढकने की जाली सभी के घरों में होती है, हम इस पर भी mangodi बना सकते हैं। देखिए, मैं इस जाली पर mangodi बनाऊंगी। इस पर पतला कपड़ा थोड़ा गीला करके बिछा लीजिए और छोटी-छोटी mangodi बनाएंगे, क्योंकि स्टीम होने पर ये फूलेंगी, उसके बाद चाट बनाएंगे तब और फूल जाएंगी। लीजिए, जाली पर हमने मंगोड़ियाँ बना ली हैं। पतीले में तीन गिलास पानी डालकर पहले बॉईल कर लिया है। इस पर mangodi की छलनी रख दीजिए। प्लेट से ढककर मध्यम आंच पर दस से बारह मिनट पका लीजिए। बारह मिनट बाद प्लेट हटाएं, चक्कू काट कर देखें, चक्कू एकदम क्लीन है। हमारी mangodi पक चुकी हैं। mangodi नीचे उतार कर पाँच मिनट ठंडा कर लीजिए। mangodi थोड़ी ठंडा हो गई हैं। अब एक एक करके इन्हें कपड़े से निकाल लीजिए। लीजिए, हमने सभी mangodi प्लेट में निकाल ली हैं। अब इन्हीं मंगोड़ियों से वेजिटेबल mangodichaat बनाएंगे। इसके लिए दो कटोरी बारीक कटी पत्ता गोभी, एक कटोरी गाजर, एक कटोरी टमाटर और एक एक कटोरी स्वीट कॉर्न और ब्लांच बीन्स ले लीजिए। साथ में बारीक कटी दो हरी मिर्च, एक अदरक का टुकड़ा, आधा नींबू का रस ले लीजिए। मसालों में आधा चम्मच नमक और एक एक चम्मच मिर्च, हल्दी, धनिया, जीरा और चुटकी भर हींग ले लीजिए। कढ़ाई में एक चमचा तेल गरम करें और हींग जीरा डालकर भूनें। जीरा भुनने पर बारीक कटी हरी मिर्च, अदरक डालकर भूनें। अब पत्ता गोभी डालकर मीडियम फ्लेम पे दो मिनट भूनें। अब गाजर डाल दीजिए।
स्वीट कॉर्न डालें। ब्लांच बीन्स डालकर अच्छे से मिलाएँ। अब टमाटर डाल दीजिए। साथ में सभी मसाले डाल दीजिए। सब्जी में सभी मसाले अच्छे से मिला लिए हैं। अब दो कटोरी पानी डाल दीजिए। साथ में स्टीम्ड मंगोड़िया डालकर अच्छी तरह से मिला लें। अब ढककर धीमी आंच पर पाँच मिनट के लिए पकाएँ। पाँच मिनट बाद देखिए थोड़ा गीली हैं। फ्लेम तेज़ करें और बिना ढके एक दो मिनट भून लें। एक दो मिनट तेज़ आंच पर भूनने के बाद देखें mangodi हमारी खुश्क हो गई हैं। अब गैस की फ्लेम ऑफ कर दें। हमारी वेजिटेबल mangodichaat तैयार है। तैयार चाट को डोंगे में निकालें और अजवाइन पत्ती की कतरन से गार्निश करें। लीजिए, नाश्ता तैयार है। खाने का आनंद उठाएं। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो please like, comment, share, subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।